तो CBSE class 10 board exam की प्रिपरेशन के दौरान प्रॉब्लम्स तो फेस करनी ही पड़ती है बच्चों को। एक प्रॉब्लम सॉल्व हुई नहीं तब तक दूसरी प्रॉब्लम आपके सामने खड़ी होती है। और ऐसे ही कुछ प्रॉब्लम्स के बारे में मैं डिस्कस करने जा रहा हूं और इन प्रॉब्लम्स को सॉल्व कैसे करें उसका तरीका भी बताऊंगा। अभी आपने हाफ ईयरली एग्जाम दिया और हाफ ईयरली एग्जाम के बाद अब आप फेस कर रहे हैं ये कॉमन तीन प्रॉब्लम्स जो हर बच्चों में कहीं ना कहीं है। पहला, Syllabus अभी इनकम्प्लीट है क्योंकि हाफ ईयरली एग्जाम में पूरा Syllabus तो पूछा नहीं गया था, जितना पूछा गया था उतना हमने पढ़ा, शायद उससे कम ही पढ़ा होगा, लेकिन जो रिमेनिंग है वो कैसे पढ़े, कब पढ़े। फिर दूसरी प्रॉब्लम, Backlog बहुत सारा है, क्योंकि जब आप आगे का पढ़ते जाते हो तो पीछे का भूलते भी तो जाते हो, रिवीजन नहीं करते, क्वेश्चन प्रैक्टिस नहीं करते, तो उस कारण उस चैप्टर का जो मेमोरी, जो कंसेप्ट है वो वीक होने लगता है और बहुत सारे Backlog बनते जाते हैं। फिर आपको याद आता है यार वो नहीं रिवाइज किया, वो टॉपिक बाकी था, ये न्यूमेरिकल सॉल्व करना था, वो डायग्राम चैप्टर का रिवाइज करना था, है ना। तो ये भी प्रॉब्लम आप फेस कर रहे हो और ये जेन्युइन प्रॉब्लम है। और थर्ड प्रॉब्लम जो सभी बच्चे अब फेस करने वाले हैं, क्योंकि अब हाफ ईयरली एग्जाम के बाद अब आप Pre-Board exam देने जा रहे हो और सबसे बड़ी प्रॉब्लम आएगी कि जब आप पूरा Syllabus पढ़कर Pre-Board exam देने जाओगे तो गिवन टाइम में सारे क्वेश्चन आप अटेम्प्ट कर पाते हो क्या? तो ये अभी आपका टाइम मैनेजमेंट का इशू आने वाला है या आ रहा होगा कि सर आता हुआ क्वेश्चन भी छूट जा रहा है, पेपर इनकम्प्लीट रह जा रहा है, तीन घंटे में आपको जो टोटल क्वेश्चन करने हैं वो आते हुए क्वेश्चन भी छूट जा रहे हैं। क्यों? टाइम मैनेजमेंट आपका अच्छा नहीं है। लेकिन ये तीन प्रॉब्लम तो बता दी सर, इसका सोल्यूशन भी दे दीजिए। तो अब ध्यान से सुनो, इन तीनों प्रॉब्लम्स का मैं आपको जेन्युइन सोल्यूशन देने जा रहा हूं जिससे आपकी ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। तो पहले हम फर्स्ट प्रॉब्लम की सोल्यूशन की बात करते हैं। पहला प्रॉब्लम क्या है सर? Syllabus इनकम्प्लीट है। हमने अभी जो चैप्टर हाफ ईयरली एग्जाम में नहीं पूछे गए थे वो पढ़ा नहीं। स्कूल में पढ़ाया जाएगा, लेकिन स्कूल में कब पढ़ाया जाएगा, हो सकता है अभी वो स्टार्ट भी नहीं हुआ। तो हमको पहले से तैयार रहना है, हम स्कूल के भरोसे नहीं रह सकते। स्कूल जब पढ़ाएगा, स्कूल में टीचर जब पढ़ाएंगे तो वो हमारा एक तरीके से रिवीजन हो जाएगा, लेकिन हम पहले से पढ़ के रखें। तो सबसे पहले आपको ये काम करना है कि आपको जो चैप्टर, जैसे मान लो हाफ ईयरली एग्जाम में, हाफ ईयरली एग्जाम में आपका 70% Syllabus पूछा गया था, तो बचा कितना परसेंट? 30% जो अभी आपको पढ़ना है, जो आपने अभी पढ़ा नहीं है। अब जैसे मैं बात करूं साइंस में, तो साइंस में जो अवर इन्वायरमेंट चैप्टर है वो मोस्टली बच्चों के हाफ ईयरली एग्जाम के Syllabus में नहीं था। तो यहां जैसे मान लो एक चैप्टर हो गया अवर इन्वायरमेंट, अब आपके स्कूल में ये चैप्टर हाफ ईयरली एग्जाम के बाद पढ़ाया जाएगा ताकि Pre-Board exam में पूछा जा सके इससे क्वेश्चन। अब आपको ये चैप्टर पढ़ना है ताकि आपका Syllabus कंप्लीट हो सके, है ना। तो अब ये चैप्टर पढ़ने के तरीके क्या हैं? तो सबसे बेस्ट तरीका है वन शॉट देख लो।
अब वन शॉट कौन सा देखें ये भी दिक्कत आएगी, तो उसका सोल्यूशन भी दे रहा हूं आपको। मैंने ये चैप्टर पढ़ा रखा है चैनल पे, ठीक है, ये वो वीडियो है our environment class 10 one shot. तो आप इस, अगर ये पूरा सेशन देख लेते हो, वीडियो को थोड़ा फास्ट करके भी अगर आप ये सेशन देख लेते हो, तो आपका पूरा अवर एनवायरनमेंट चैप्टर एक एक पॉइंट NCERT के हिसाब से मैंने पढ़ाया भी है और साथ ही साथ इसी वीडियो में मैंने आपको क्वेश्चन भी प्रैक्टिस कराया है। तो अगर आप ये डेढ़ घंटा बैठ के ये चैप्टर वीडियो देख लेते हो तो आपका पूरा अवर एनवायरनमेंट चैप्टर तैयार भी हो जाएगा और क्वेश्चन की प्रैक्टिस भी हो जाएगी। तो इसी तरह अगर आप जो चैप्टर आपको पढ़ने हैं, जो आपको अभी पहली बार पढ़ना है हर सब्जेक्ट में, उसके आप वन शॉट देखो और वन शॉट देखकर आप उस चैप्टर को तैयार करो और साथ ही साथ उस चैप्टर को एक बार NCERT से भी रिवाइज कर लो। मेरा वीडियो देखने में फायदा यह है कि मैं सिर्फ और सिर्फ NCERT फॉलो करता हूं। तो अगर आप मेरा वीडियो देख रहे हो तो मतलब आप एक तरीके से NCERT ही पढ़ रहे हो। तो अगर आप NCERT इन केस नहीं भी पढ़ोगे तो काम चल जाएगा, क्योंकि मैंने सारे NCERT के पॉइंट्स मैंने अपने वीडियो में कवर कर रखे हैं, अपने वन शॉट में कवर कर रखे हैं, ठीक है। और मेरा मैग्नेटिक इफेक्ट का भी वीडियो आएगा वन शॉट, वो भी आपको हेल्प करेगा, है ना। तो इस तरीके से आपको हर सब्जेक्ट का जो रिमेनिंग Syllabus है वो one-shot video के थ्रू क्या करना है, कवर करना है। तो इससे आपका जो Syllabus है वो 70 प्लस 30 टोटल 100% Syllabus कवर हो जाएगा। तो पैनिक नहीं करना है, ठीक है। अब पहली प्रॉब्लम तो सॉल्व हो गई, दूसरी प्रॉब्लम क्या थी, बैकलॉग। ये बैकलॉग कहां से क्रिएट होगा पता है? ये बैकलॉग इसी 70% से क्रिएट होगा। ये आपने हाफ ईयरली एग्जाम के लिए पढ़ा, अब आप हाफ ईयरली एग्जाम के बाद इस पे फोकस करने लगे, लेकिन कहीं ये ना भूल जाए, और अगर भूल गए, रिवाइज नहीं किया, तो बन जाएगा बैकलॉग। तो बैकलॉग बनने से रोकना है, ये 70% को साथ लेके चलना है, यानी कि ये जो 70-30 है ना, इस पे एक बैलेंस बना के चलना होगा। तो दिमाग में ये 70-30 ना एक बार बैठा लो, 70 जो पढ़ लिया है और 30 जो पढ़ना बाकी है, दोनों में एक बैलेंस होना चाहिए। अब 70 का बैकलॉग ना बने, 70% जो आपके हाफ ईयरली एग्जाम में पूछा गया था उसका बैकलॉग ना बने, इसके लिए सिर्फ और सिर्फ एक काम करना है और वो है क्वेश्चन प्रैक्टिस। जैसे आपको लगता है कि मैंने बायो में लाइफ प्रोसेस चैप्टर पढ़ लिया था, हाफ ईयरली एग्जाम अच्छा से गया, मैंने लाइफ प्रोसेस चैप्टर का हर क्वेश्चन अच्छे से सॉल्व कर लिया, तो अब आपको दोबारा NCERT नहीं पढ़नी है, आपको बस ये काम करना है कि लाइफ प्रोसेस चैप्टर का क्वेश्चन प्रैक्टिस करना है, लाइट चैप्टर का क्वेश्चन प्रैक्टिस करना है, इलेक्ट्रिसिटी चैप्टर का क्वेश्चन प्रैक्टिस करना है, कंट्रोल एंड कोऑर्डिनेशन का क्वेश्चन प्रैक्टिस करना है। यानी कि जो चैप्टर आपने हाफ ईयरली एग्जाम में पढ़ लिया था, हाफ ईयरली एग्जाम में आपने जिस चैप्टर को पढ़ के गए थे, वो सारे चैप्टर का बस आपको क्वेश्चन प्रैक्टिस करना है, ताकि ये जो 70% वाला है इसका बैकलॉग ना बने। और क्वेश्चन प्रैक्टिस कहाँ से कर सकते हैं, तो सबसे पहली चीज आप लगाओ NCERT एग्जाम्पलर, जो बच्चे नहीं लगाते हैं। और NCERT एग्जाम्पलर का जो लेवल है वो बहुत अच्छा है, बहुत अच्छा है। तो मैं कहता हूं आप हर सब्जेक्ट का NCERT एग्जाम्पलर लगाइए। NCERT एग्जाम्पलर में ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन भी होते हैं, सब्जेक्टिव क्वेश्चन भी होते हैं, तो आपको बहुत अच्छी क्वेश्चन प्रैक्टिस मिल जाएगी। ठीक है, फिर आप क्वेश्चन बैंक लगाइए। अब क्वेश्चन बैंक में क्या रहते हैं? क्वेश्चन बैंक का मतलब ऐसा बैंक जहां भरपूर चैप्टर वाइज क्वेश्चन है। क्लियर? और ये आपको कहां से मिलेगा वो भी मैं बता देता हूं। तो आपको Adda247 का ऐप इंस्टॉल करना है, ठीक है, या Adda247 की वेबसाइट पे जाना है। क्लियर? तो जैसे ही आप वेबसाइट पे जाओगे या ऐप इंस्टॉल करोगे, तो ऐप में जब आप कैटेगरी सेलेक्ट करोगे तो आपको सेलेक्ट करना है स्कूल के ट्वेल्व, ठीक है। फिर यहाँ आपको जाना है क्लास टेंथ पे, और क्लास टेंथ में जाओगे तो यहाँ आप देख पा रहे हो ना, ये सब क्या है, ये सब ई बुक दिख रहे हैं। और इसी ई बुक में आप सर्च करोगे तो मुझे मिल जाएगा क्वेश्चन बैंक। दिख रहा है आपको क्वेश्चन बैंक? ये इंग्लिश का क्वेश्चन बैंक है, ये सोशल साइंस का क्वेश्चन बैंक है, ठीक है। इसी तरह आपको साइंस का क्वेश्चन बैंक मिल जाएगा। क्लियर? साइंस का क्वेश्चन बैंक, ये रहा क्वेश्चन बैंक। क्लियर? कितने का है? 254 का है। तो बाय नाउ पे जाओगे और कूपन कोड अप्लाई कर देना, 254 में आपको साइंस का क्वेश्चन बैंक मिल जाएगा। ठीक है, यहां आपको चैप्टर वाइज क्वेश्चन दिए गए हैं, वो आप लगा सकते हो। क्लियर? तो इस तरीके से आपका प्रैक्टिस होता रहेगा NCERT एग्जाम्पलर, क्वेश्चन बैंक, और फिर आप लगा सकते हो PYQ, previous year question. Previous year question आपको सीबीएसई की वेबसाइट पे मिल जाएगा। ठीक है, आप सीबीएसई पे टाइप करोगे गूगल पे CBSE class tenth previous year question, आपको लिंक ओपन हो जाएगा। मैं लिंक ओपन करके दिखा भी देता हूं। ठीक है, जैसे मैंने यहां टाइप किया CBSE class tenth PYQ, PYQ click किया, देखो ये लिंक आ गया और यहाँ ब्लू कलर का लोगो दिख रहा है, समझ जाओ यही ऑफिशियल वेबसाइट है, जेन्युइन वेबसाइट है। इस पे क्लिक किया, अब ये देखो हर साल का 2024 का, 23 का, 22 का और कंपार्टमेंट एग्जाम का भी आपको क्वेश्चंस मिल जाएंगे अलग-अलग सेट के। ठीक है, ये रहा क्लास टेंथ का। क्लास टेंथ में जिस सब्जेक्ट का आपको डाउनलोड करना है उस सब्जेक्ट का डाउनलोड कर लीजिए। देखिए, देखिए जैसे ये साइंस है तो मैंने डाउनलोड कर लिया, यहाँ जिप फाइल ओपन होगी। ठीक है, अब जिप फाइल को ही आपको क्या करना है, फिर से ओपन करना है। तो ये देखिए अलग-अलग सेट के क्वेश्चन पेपर आपको साइंस के मिल जाएंगे।
ठीक है, तो इस तरीके से आपको सीबीएसई की वेबसाइट पे पीवाईक्यू भी मिल जाएगा। तो जो चैप्टर आपने हाफ ईयरली एग्जाम के लिए पढ़ लिया था उनके लिए आपको क्वेश्चन प्रैक्टिस करते रहना है ताकि वो चैप्टर भूले ना, वो कंसेप्ट, वो टॉपिक भूले ना और बैकलॉग ना बने। ठीक है, ये दूसरे प्रॉब्लम का सोल्यूशन। अब आता है तीसरा प्रॉब्लम। तीसरा प्रॉब्लम क्या बताया था? टाइम मैनेजमेंट। याद आया? देखो देखो टाइम मैनेजमेंट, क्योंकि Pre-Board Exam जब आप देने जाओगे तो आपका पूरा Syllabus पूछा जाएगा, पूरा Syllabus यानी चैप्टर वन से लेकर जो आखिरी चैप्टर है पूरा Syllabus पूछेगा। अब इसका मतलब कि आपको पूरा Syllabus पढ़कर आपको गिवन टाइम में, अगर साइंस की बात करें तो साइंस का जो पेपर होगा वो तीन घंटे का होगा, कितने मार्क्स का होगा? अस्सी मार्क्स का होगा। टोटल कितने क्वेश्चन पूछे जाएँगे? टोटल थर्टी नाइन क्वेश्चन पूछे जाएँगे। तो थर्टी नाइन क्वेश्चन जिसमें से ऑब्जेक्टिव भी है, सब्जेक्टिव भी है, केस बेस भी है, क्लियर? ऑब्जेक्टिव में फिर असर्शन रीजन भी चार मिलेंगे आपको। तो सबके लिए आपको टाइम मैनेज करके चलना पड़ेगा और ये तभी हो पाएगा जब आप लगाएँगे सैंपल पेपर। तो थर्ड प्रॉब्लम का सोल्यूशन है कि आप हर सब्जेक्ट के क्या लगाइए, सैंपल पेपर लगाइए। गिन के मत लगाइए कि मैंने दो लगा लिए, मैंने तीन लगाइए, तीन लगा लिए, जितना मैक्सिमम हो सके आप सैंपल पेपर लगाइए। प्री बोर्ड आपके एक स्कूल में कब से शुरू होगा? नवंबर दिसंबर, कुछ में नवंबर से स्टार्ट हो जाएगा और नवंबर से स्टार्ट होगा तो दिसंबर तक चलेगा, कुछ में जनवरी तक भी चलेगा। तो कई स्कूल वाले एक प्री बोर्ड कराते हैं, कई दो कराते हैं, कई तीन कराते हैं, लेकिन मैक्सिमम स्कूलों में दो प्री बोर्ड होता है। ठीक है, दिसंबर जनवरी में या तो नवंबर और एक दिसंबर में। तो यानी कि जैसे ही दिवाली खत्म होगी आपके सामने Pre-Board Exam खड़ा रहेगा सामने। तो आपको सबसे पहले हंड्रेड परसेंट Syllabus कवर करके फिर आपको सैंपल पेपर की तरफ बढ़ जाना है। सैंपल पेपर आपका टाइम मैनेजमेंट इंप्रूव कराएगा, आपकी स्पीड बनाएगा और आपका आंसर प्रेजेंटेशन भी सुधारेगा। क्योंकि ऐसा मत सोचो कि अगर हम भरपूर लिख दें, मैं एक क्वेश्चन जो पूछा गया मैं उसमें दो पेज लिख दूं तो जाके फुल मार्क्स मिलेंगे। नहीं, अगर आप गिवन वर्ड्स में टू द पॉइंट आंसर लिखते हैं तो भी आपको फुल मार्क्स मिल जाएँगे, है ना। तो जिस क्वेश्चन में जितना टाइम डेडिकेट करना है उतना ही इन्वेस्ट करो, उससे ज्यादा इन्वेस्ट करोगे तो कोई ना कोई दूसरा क्वेश्चन छूट जाएगा। और इसके लिए आपको हर वीक, हर वीक हर सब्जेक्ट के एटलीस्ट एक सैंपल पेपर तो लगाना ही लगाना चाहिए। दो लगाओ बहुत बढ़िया है। यानी Pre-Board Exam के पहले आप कम से कम तीन सैंपल पेपर लगा के जाओ हर सब्जेक्ट का, ईच सब्जेक्ट। साइंस में मैं तो बोल के जाऊँगा आपको कि भैया कम से कम बच्चों लोग तीन सैंपल पेपर लगा के जाओ।
तो तीन सैंपल पेपर प्लस दो प्री बोर्ड, तो वो भी एक तरीके का सैंपल पेपर ही हो गया ना भाई। सैंपल पेपर आप तीन घंटे में सॉल्व करोगे और टाइमर लगा के कि तीन घंटे फिर उठना नहीं है, ऐसा लगाना कि तीन घंटे मतलब आप बोर्ड एग्जाम दे रहे हो, ठीक है। अच्छे से खा पी कर, वॉशरूम कर कर, टाइमर लगाकर बैठ जाओ सैंपल पेपर लेके, और तीन घंटे में पूरा सैंपल पेपर आपको सॉल्व करना है। तब जाकर टाइम मैनेजमेंट इंप्रूव होगा और तब आपको पता चलेगा कि कहाँ मुझसे गलती हो रही है, कहाँ मैं ज़्यादा समय लगा रहा हूँ और कहाँ कम समय हो रहा है, ठीक है। तो इसके लिए आपको बांटना पड़ेगा कि सेक्शन ए को मैं कितने घंटे में, मतलब कितने समय में कर लूँ, सेक्शन बी को कितने समय में कर लूँ, है ना। तो आपको टोटल पांच सेक्शन पूछे जाएंगे आपके प्री बोर्ड या बोर्ड एग्जाम में, section A B C D E. तो ए में कितना टाइम लगाना है, बी में कितना टाइम लगाना है, ये आप सैंपल पेपर से ही सीखोगे। तो हर सब्जेक्ट के एटलीस्ट तीन सैंपल पेपर लगा के जाओ, दो प्री बोर्ड होंगे तो टोटल पांच, और फिर प्री बोर्ड के बाद फिर सैंपल पेपर लगाना और फिर फाइनली बोर्ड एग्जाम देना। यही स्ट्रैटेजी फॉलो करोगे तो आपका भला हो जाएगा। तो एक छोटी सी कोशिश थी मेरे तरफ से, Raghvendra Sir की तरफ से, कि आपको ये बताया जाए कि हाफ ईयरली एग्जाम के बाद अब आने वाले चार महीनों में कैसे पढ़ना है और ये जो कॉमन प्रॉब्लम थी उसको सॉल्व कैसे करना है। तो आई होप कि ये वीडियो आपके लिए बहुत अच्छा साबित होगा और इस वीडियो में जो भी स्ट्रैटेजी, जो भी सोल्यूशन दिए गए हैं, बच्चा लोग उसको ज़रूर फॉलो करना। और आपको ये वीडियो कैसा लगा कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना, और अगर आपकी कोई और अदर प्रॉब्लम है वो भी कमेंट सेक्शन में बताइएगा, उस पर भी मैं डिटेल वीडियो सोल्यूशन के साथ लेकर आऊँगा। Thank you so much.